बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जी Lecture no 9 है हमारे पास mth645 Fuzzy Logic and it's Application का। प्रीवियस लेक्चर में बेटा हम लोगों ने पढ़ा था कन्वेक्स सेट की डेफिनेशन पढ़ी थी, ठीक है, और उसके बाद हमने ट्रायंगुलर फजी सेट फजी नंबर पढ़े थे कि क्या होते हैं। ट्रायंगुलर फजी नंबर हमारे पास ऐसे नंबर्स होते हैं जिसमें हम तीन पॉइंट्स यूज़ करते हैं, यानी कि फजी नंबर को तीन पॉइंट से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। अब हम ट्रायंगुलर फजी नंबर का यूनियन और इंटरसेक्शन, यानी कि हम दो ट्रायंगुलर फजी नंबर और का यूनियन और इंटरसेक्शन कैसे लेते हैं ये हम सीखें। यहाँ पे हमारे पास दो ट्रायंगुलर फजी नंबर हैं, ठीक है, एक है ए एक है बी, कंटिन्यूस फॉर्म में है, ठीक है। हमारे पास ये सेट ए है और ये सेट बी है। अब हमने क्या करना है, इनका यूनियन फाइंड आउट करना है। वो हम कैसे करेंगे, पहले इसका ग्राफ देख लें, हमने ग्राफ कैसे बनाया है। इसका ग्राफ हमने देखें, जब एक्स की वैल्यू क्या थी, लेस देन थी टू से, तो हमारे पास ये क्या था, ज़ीरो था। ये हमारे पास टू के लिए ग्राफ है, यानी कि ए के लिए ग्राफ है, यानी कि ज़ीरो से टू के दरमियान में क्या है, ये ज़ीरो है, ठीक है, एक्स कंटिन्यूसली ज़ीरो है। उसके बाद टू और फाइव के दरमियान में क्या है, टू और फाइव, हम यहाँ पे टू पुट करेंगे पहले और फाइव पुट करेंगे। टू पुट किया तो टू माइनस टू ज़ीरो हो जाएगा, तो ये हमारे पास ज़ीरो है। अब फाइव पुट करेंगे तो फाइव माइनस टू हमारे पास क्या होता है, थ्री, थ्री बाई थ्री, यानी कि ये वन की तरफ जा रहा है, तो ये सीधा वन की तरफ इंक्रीज़ कर गया, ठीक है। फाइव पॉइंट पे यहाँ पे देखिए, ये फाइव पॉइंट है ना, यहाँ पे जाके ये क्या हुआ, इंक्रीज़ कर गया वन की तरफ, ठीक है। उसके बाद हमने फाइव पुट किया यहाँ पे, तो ये हमारे पास आ गया वन, यानी कि इस पॉइंट पे ये वन था। देन हमने सिक्स पुट किया तो ये सिक्स माइनस सिक्स ज़ीरो हो जाएगा, तो ये क्या हुआ, सिक्स पे आके फिर से ज़ीरो हो गया, और सिक्स से ग्रेटर देन वैल्यू के लिए भी क्या है, ज़ीरो है। ये हमने ए के लिए ग्राफ ड्रा कर लिया। अब हम ग्राफ ड्रा करेंगे बी के लिए, ठीक है। बी के लिए हम देखेंगे कि एक्स की वैल्यू हमारे पास ज़ीरो है, यानी कि कंटिन्यूसली ज़ीरो है जब हमारे पास एक्स की वैल्यू लेस देन है थ्री से। अब हम यहाँ पे थ्री पुट करेंगे तो हमारे पास थ्री माइनस थ्री ज़ीरो आ जाएगा, ठीक है। फोर पुट करेंगे तो four minus three is equal to one, तो ये हमारे पास क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, यानी कि ये हमारे पास फोर पे क्या है, वन है। फोर पॉइंट पे बी क्या है, वन है। उसके बाद बेटा हम इसमें क्या पुट करेंगे, फोर पुट करेंगे, तो फोर पे ये हमारे पास क्या, four minus four sorry seven minus four is equal to three and seven minus four is equal to three, three by three one है, ठीक है। यहाँ पे हमारे पास वन ही है। उसके बाद ये कंटिन्यूसली अगर हम इसमें सेवन पुट करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, सेवन पे आके ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है। सेवन वाले पॉइंट पे ज़ीरो हो गया, सेवन से ग्रेटर देन वैल्यू के लिए भी ये क्या है, ज़ीरो है। अब हमने या तो ग्राफ के ज़रिए या फिर हमने इनकी वैल्यूज़ के ज़रिए क्या करना है, यूनियन फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो यूनियन हमें पता है कि यूनियन हम कैसे फाइंड आउट करते हैं। दो फजी नंबर का यूनियन हम ऐसे फाइंड आउट करते हैं कि उनकी मैक्सिमम वैल्यूज़ को हम देखते हैं, ठीक है। दोनों की मेंबरशिप वैल्यूज़ में से जो मैक्सिमम वैल्यू होती है ना वो हम लिखते हैं, ये हमें पता है।
अब हम बेटा इनका यूनियन फाइंड आउट करेंगे। पहले हमने क्या देना है, हमने मैक्सिमम वैल्यूज़ को ही देखना है ना। ये ज़ीरो ज़ीरो तो हमारे पास क्या है, मिनिमम वैल्यूज़ है, इनको नहीं देखना। पहले हम इसको चेक करेंगे, ठीक है, फिर हम इस पे चेक करेंगे। इसको हम कैसे चेक करेंगे कि ये हमारे पास x माइनस टू किसके बराबर है, x minus two over five minus two किसके बराबर है, x minus three over four minus three इसके बराबर है, ठीक है। हम इसको सिंप्लीफाई कर लेंगे, five minus two is equal to three, four minus three is equal to one, ठीक है। अब हमने क्या किया, अब हमने इनको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर दी, यानी कि ये इसके साथ मल्टीप्लाई हो गया और ये इसके साथ मल्टीप्लाई हो गया, x minus two is equal to three x minus nine. फिर हमने क्या किया, इक्वेशन को और सिंप्लीफाई कर लिया और एक्स की वैल्यू हमारे पास क्या आ गई, सेवन बाय टू आ गई, ठीक है। एक्स की वैल्यू हमारे पास क्या आ गई, सेवन बाय टू आ गई। नेक्स्ट बेटा हम लोगों ने क्या करना है, हमने दूसरी वैल्यूज़ को फाइंड आउट करना है, यानी कि दूसरी वैल्यू के साथ हमने इसको चेक करना है। X minus two over five minus two, इसको हम चेक करेंगे इसके साथ, ठीक है। पहले हमने इसको चेक किया इसके साथ, अब हम इसको चेक करेंगे इसके साथ, ठीक है। तो हम इसको, इन दोनों को बिल्कुल उसी तरीके से क्या करना है, हमने इन दोनों को क्या करना है, सिंप्लीफाई करना है, यानी कि ये थ्री इसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, ये क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर ली, फिर हमने हमारे पास एक्स की वैल्यू क्या आ गई, नाइन बाई टू, पहले आई थी सेवन बाई टू, अब आ गई है नाइन बाई टू, ठीक है। उसके बाद हमने क्या करना है, इसको चेक करना है बिल्कुल उसी तरीके से। पहले हमने इसको चेक किया इसके साथ, फिर इसके साथ, अब हमने इसको चेक करना है इसके साथ और इसके साथ, ठीक है। फिर हम इनको चेक करेंगे, देन हमारे पास क्या वैल्यूज़ आ जाएगी, फिर हम उन वैल्यूज़ पे उनको क्या करेंगे, पॉइंट आउट करेंगे। अब यहाँ पे देखें, यानी कि ग्राफ को हम पॉइंट करेंगे, ठीक है। वैसे तो ये इतना लंबा कैलकुलेशन वाला आता नहीं है पेपर में, लेकिन आपको समझाने के लिए जस्ट बता रही हूँ। ये पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन अगर आपको पता हो कि हमने वैल्यूज़ को कैसे चेक करना है तब आप इसको इजीली चेक कर सकते हैं। बाकी दूसरी बात ये कि अगर आपके पास ग्राफ गिवन हो तो यानी कि पेपर में क्वेश्चन आता है ना, ऐसा लॉन्ग क्वेश्चन आता है, तो वो कहते हैं ग्राफ के ज़रिए से आप इसका यूनियन या फिर इंटरसेक्शन बताएं। अब अगर आपने बेटा यूनियन बताना हो तो यूनियन के लिए हम क्या करेंगे, हम इसके जितने मैक्सिमम पॉइंट्स हैं ना उनको ड्रा कर लेंगे, यानी कि ये हमारे पास पहला मैक्सिमम पॉइंट है, ठीक है। उसके बाद ये हमारे पास दूसरा मैक्सिमम पॉइंट है, इसके बाद ये हमारे पास तीसरा, फिर ये, फिर ये, फिर ये। जस्ट इन पॉइंट्स को हमने क्या करना है, हाईलाइट करना है, ठीक है। अगर इंटरसेक्शन बोलेंगे तो इंटरसेक्शन के लिए हमने क्या करना है, मिनिमम पॉइंट्स को हाईलाइट करना है, यानी कि मिनिमम के लिए हम देखेंगे हमारे पास सबसे पहले आ जाता है ये वाला पॉइंट, ठीक है, उसके बाद ये वाला, फिर ये, फिर ये, फिर ये और ये, ये हमारे पास आ गया इंटरसेक्शन के लिए ग्राफ, ठीक है। तो ग्राफ के ज़रिए से हमने ऐसे पॉइंट आउट करना है, हाईलाइट करना है इन पॉइंट्स को। और दूसरा मतलब अगर हम इसको सिंप्लीफाई करें तो हमने क्या करना है, हमने इनके पॉइंट्स को चेक करना है। पहले इसका इसके साथ कम्बिनेशन लेंगे, देन इसका इसके साथ लेंगे, फिर इस वाले का इसके साथ, देन इसका इसके साथ। वैल्यूज़ बेटा आप लोगों ने जस्ट इसको सिंप्लीफाई करके एक्स की वैल्यू ही फाइंड आउट करनी है। तो जो हमारे पास पॉइंट आते जाएंगे ना, अब यहाँ पे हमारे पास सेवन बाई टू यहाँ पे है, ठीक है। सेवन बाई टू के बाद हमारे पास नाइन बाई टू आया था। नाइन बाई टू यानी कि हमारे पास ये आ जाए आ जाएगा फोर से अबव होगी वैल्यू, ठीक है। नाइन बाई टू यानी कि फोर पॉइंट फाइव होगा, तो यहाँ पे ये वैल्यू आ जाएगी, ये देखें यहाँ पे ये है, ठीक है। उसके बाद हमारे पास नाइन बाई टू के बाद हमारे पास फिर से कौन सी वैल्यू आई है चेक करने के बाद, यहाँ पे देखें हमारे पास वैल्यूज़ आई है फाइव से ग्रेटर देन है एक्स की वैल्यू, ठीक है। नाइन बाई टू और सेवन बाई टू ही आ रही हैं दोनों वैल्यूज़ हमारे पास, ठीक है, चेक करने से। तो हमने इसी के अकॉर्डिंग ग्राफ को क्या कर लेना है, पॉइंट आउट कर लेना है, ठीक है। तो ये हमारे पास यूनियन फाइंड आउट करने का तरीका था। इंटरसेक्शन बिल्कुल इसी तरीके से हमने चेक करना है। इंटरसेक्शन के लिए भी हम वैल्यूज़ को ऐसे ही चेक करेंगे कि इंटरसेक्शन में हम क्या करते हैं, मिनिमम वैल्यू फाइंड आउट करते हैं। मेंबरशिप वैल्यूज़ की जो मिनिमम होती है ना, मेंबरशिप फंक्शन में जो मिनिमम वैल्यू होती है, हम उनको चेक करते हैं, जो छोटी होती है उसको हम लिखते हैं, ठीक है। अब मैंने आपको पहले बताया था कि ग्राफ में से हम इसको इस तरीके से हाईलाइट करेंगे, ठीक है। ये हमारे पास इंटरसेक्शन का ग्राफ है और यूनियन के लिए मैंने आपको समझा दिया है, ठीक है। ये हमारे पास इंटरसेक्शन और यूनियन था। अब मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ जो है, जो पेपर में लाजमी आती है, क्योंकि इसकी कैलकुलेशन थोड़ी होती है, लेकिन आप आपके लिए मतलब ये ट्रिकी भी होती है और आप इसको कर भी सकते हैं, ठीक है। ज़्यादा जित जितने भी क्वेश्चन व्यू आपको मतलब जब भी आप वर्चुअल में पढ़ रहे हैं और आप पेपर देते हैं तब भी वर्चुअल आपको ऐसा कोई भी क्वेश्चन नहीं देती जो आपके लिए बहुत ज़्यादा लेंथी हो, ठीक है, जिसकी कैलकुलेशन बहुत ज़्यादा हो। वो आपको maximum maximum five to six line का, अगर आपको लॉन्ग क्वेश्चन भी देंगे ना तो फाइव टू सिक्स लाइन का होगा, ठीक है। ज़्यादा इतना ज़्यादा क्वेश्चन, लंबा क्वेश्चन नहीं आता पेपर में। तो अब आ जाती है हमारे पास ट्रायंगुलर फजी नंबर के जो प्रॉपर्टीज़ हैं, एक एडिशन है, एक मल्टीप्लिकेशन है, एक सब्ट्रैक्शन है, ठीक है। उसके बाद हमारे पास स्केलर मल्टीप्लिकेशन भी है और डिवीजन भी है, तो हम इनको अच्छे तरीके से करेंगे। ये ना बेटा पेपर में भी आ जाता है क्वेश्चन कि आपके पास ए और बी दो सेट हैं, यहाँ पे वैल्यूज़ गिवन होगी और वो कहेंगे ट्रायंगुलर फजी नंबर का इनका एडिशन डिफाइन करना है आपने, ठीक है। तो वो हम क्या हमारे पास वो आंसर में पूछेंगे कि ये हमारे पास जैसे ये सेट बना हुआ है ना, आंसर में पूछेंगे कि कौन सा सेट इसके लिए करेक्ट है, ठीक है।
और अगर आपको वो वैसे ही क्वेश्चन दे दें कि आपके पास ए और बी है तो इस पर आप ट्रायंगुलर फजी नंबर है दो, ठीक है, इस पर आप एडिशन की प्रॉपर्टी अप्लाई करें, ठीक है। तो एडिशन आप इस पर कैसे डिफाइन करेंगे कि ये हमारे पास जो फर्स्ट नंबर है ना वो फर्स्ट नंबर के साथ ऐड हो जाएगा, सेकंड नंबर सेकंड नंबर के साथ और थर्ड नंबर थर्ड नंबर के साथ ऐड हो जाएगा, ठीक है। यानी कि ये हमारे पास दो सेट हैं, ए और बी दो फजी नंबर है, ट्रायंगुलर फजी नंबर, ठीक है। इनको हमने ऐड करना है तो टू फोर के साथ ऐड होगा, थ्री सेवन के साथ और फाइव एट के साथ, ठीक है। तो ये हमारे पास फाइनल आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट ये बस उनका ग्राफ बताया हुआ कि हमारे पास अगर हमारे पास ये सेट ए था यानी कि फजी नंबर ए था और ये बी था तो हमने इनका एडिशन लिया तो ये हमारे पास इसका फाइनल आंसर आ गया। ये इतनी चीज़ इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। अब नेगेटिव की बारी आ जाती है। ट्रायंगुलर फजी नंबर की नेगेटिव क्या होता है कि हमारे पास कोई भी फजी नंबर गिवन है, ठीक है, हमने क्या करना है उसके सारे एलिमेंट को नेगेटिव कर देना है, यानी कि माइनस के साथ मल्टीप्लाई कर देना है। अब यहाँ पे देखें हमारे पास A is equal to three five nine है ना, तो हम हमारे पास इसका नेगेटिव क्या होगा, minus A is equal to minus three minus five and minus nine, simple सा ये होगा, ठीक है। तो लेक्चर नंबर नाइन हमारा कंप्लीट हुआ। I hope कि आप लोगों को समझ आ गई होगी कि फजी नंबर जो है हमारे पास ट्रायंगुलर फजी नंबर, उसका यूनियन और इंटरसेक्शन कैसे फाइंड आउट करते हैं और उसके बाद हम एडिशन कैसे करते हैं और इसका नेगेटिव कैसे फाइंड आउट करते हैं, ठीक है। Thank you, take care, अल्लाह हाफिज़।